Hello everyone, knowhowwithipsy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं बिना प्याज लहसुन के गोभी मटर की सब्ज़ी। काफ़ी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनने वाली है फ्रेंड्स, और प्याज लहसुन की रेसिपी से काफ़ी टेस्टी बनती है और मिनटों में बन भी जाता है। तो चलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहले एक मसाला बना लेते हैं, उसके लिए हम लेंगे थ्री टेबलस्पून जीरा। फ्लेम को लो ही रखें। अब इसके बाद हम ऐड कर देंगे सूखी लाल मिर्च, चार से पाँच ऐड करिएगा। आप अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो ज़्यादा ऐड कर सकते हो। उसके बाद ऐड करेंगे दालचीनी। अब इसके बाद ऐड कर देंगे इलायची, चार से पाँच ज़रूर ऐड करें। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे काली मिर्च। बहुत ही टेस्टी बनता है ये रेसिपी और मिनटों में बन जाता है। अब इसके बाद ऐड कर देंगे तेज पत्ता। तेज पत्ते को तोड़कर ही डालें ताकि हमें पीसने में आसानी हो। अब बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट आपको भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना। और यहाँ पे आप देख सकते हो कलर बढ़िया से चेंज हो गई है। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। अब ठंडा करने के बाद ही इसे मिक्सी में आप पीसे चाहे कूटे, इसे आप महीनों तक स्टोर भी करके रख सकते हो। अब चलिए उसी कढ़ाई में हम लेंगे थ्री टेबलस्पून सरसों का तेल। आप चाहे तो रिफाइंड Oil पे भी बना सकते हो। अब यहाँ पे मैंने लिया है गोभी। गोभी को थोड़ा सा बड़े बड़े कट करें। अब एक आलू भी मैंने ले लिया है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे ये गोभी मटर की सब्ज़ी हम बना रहे हैं तो थोड़ा सा मटर भी ले लेंगे। मटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे तेल बढ़िया से गर्म हो गई है। अब गोभी आलू को हम यहाँ पे तेल में डाल देंगे। छींटे बहुत ज़्यादा पड़ती है, इसलिए केयरफुली इसे करें। अब सारे गोभी आलू को थोड़ा सा इस तरीके से हम चला लेंगे। यहाँ पे कोई भी नमक या फिर हल्दी वगैरह ना डालें, वरना क्या होता है ना, आलू और गोभी बहुत ज़्यादा गल जाता है। अब देखिए थोड़ा सा ढककर मैंने इसे पका लिया है। चार से पाँच मिनट के बाद देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा ब्राउन कलर हो गया है। इसी तरीके से ही गोभी को आपको फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब झट से ही एक दूसरा मसाला बना लेते हैं। उसके लिए हम यहाँ पे लेंगे बड़े साइज़ का टमाटर और यहाँ पे एक inch से थोड़ा सा बड़ा ले रही हूँ अदरक और यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्च। जीरा यहाँ पे ना डाले इस मसाले में, इस बात का आपको ध्यान रखनी है। अब बढ़िया से एक स्मूथ सी पेस्ट हमें बना लेनी है। उसी के साथ मैंने छः काजू को भी भिगो लिया है, इसे भी हम पीस लेंगे और साइड में रख लेंगे। अब देखिए वही तेल में मैं ऐड करी हूँ वन टीस्पून चीनी। ये बढ़िया से कलर देती है बिना प्याज लहसुन की करी में। आप चाहे तो स्किप कर सकते हो। अब उसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून जीरा। मैंने और ज़्यादा तेल इसमें नहीं डाला है। अब थोड़ी सी हींग मैं ऐड कर रही हूँ। अब जो मसाला हमने पीस के रखा था टमाटर का, उसे ऐड कर दिया है।
अब इसके बाद ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून नमक। टमाटर डालने के बाद नमक ज़रूर से डालें, बहुत ही जल्दी टमाटर पक जाता है। थोड़ा सा टमाटर यहाँ पे मेरा बिना पीसे हुए रह गया था। अब इसे हम ढककर दो से तीन मिनट पका लेंगे। अब देखिए बढ़िया से तेल ऊपर आना शुरू हो गया है। अब धीरे धीरे क्या करेंगे, इस मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो तेल है ना बढ़िया से ऊपर आ जाए और थोड़ा सा टमाटर जो रह गया था ना वो भी अच्छे से गल जाए। आप सारे मसाले डाल देंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जो धनिया पाउडर। अब ये कढ़ाई में थोड़ा सा लग रहा था, मैंने इसे चला लिया है। अब इसके बाद बाकी मसाला जैसे कि जीरा पाउडर वन थर्ड टी स्पून, उसके बाद डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून। आप चाहे तो यहाँ पे जो तीखा वाला मिर्च है वो भी ऐड कर सकते हैं। हमने मसाले में भी मिर्ची डाला था इसलिए मैं थोड़ा सा कम ऐड कर रही हूँ। आप इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी वन टेबलस्पून। हाथ से अच्छे से घिस कर ही इसे ऐड करें, बढ़िया सी खुशबू आती है। अब इसके बाद हमने जो मसाला बनाया था उसे मैं ऐड कर रही हूँ वन थर्ड टी स्पून। अब अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो मसाला और ये जो कसूरी मेथी है अच्छे से हमारे मसाले में मिक्स हो जाए। अब धीरे धीरे इसे दो से तीन मिनट आपको इस तरीके से पकाना है। अब तेल बढ़िया से ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। अब हमने जो गोभी आलू को फ्राई करके रखा था उसे ऐड कर देंगे। उसके साथ हम ऐड कर देंगे मटर। आप सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मसालों के साथ तब तक मिक्स करना है जब तक मसाला बढ़िया से इसके ऊपर बढ़िया से कोटिंग ना आ जाए। अब तीन से चार मिनट इसी तरीके से आपको इसे चलाते रहना है और देख सकते हैं बढ़िया से मसाला इसमें कोट हो गई है। अब इसे हम दो से तीन मिनट ढक लेते हैं ताकि तेल बढ़िया से ऊपर आना स्टार्ट हो जाए। आप देखिए साइड से आपको तेल दिख रहा होगा। इसी तरीके से गैस का फ्लेम को मीडियम ही रखें। अब थोड़ा सा हम इसे चला लेंगे और इसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ मैं थोड़ा सा गुनगुना पानी। गुनगुना पानी ही ऐड करें, ठंडा पानी ना ऐड करें। एक कप मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया है। आप अपने हिसाब से gravy कम या ज़्यादा रख सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा gravy चाहिए तो आप बहुत थोड़ा सा पानी की क्वांटिटी यहाँ पे आप ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसे चार मिनट से पाँच मिनट ढक लिया था। अब देखिए बढ़िया से तेल ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। अब इसके बाद मैंने जो काजू को भिगो के रखा था उसे पीस लिया था, उसमें ऐड कर दिया है। gravy बढ़िया से एकदम गाढ़ी हो जाती है काजू को डाल, काजू का जो मिक्सचर है उसे डालने के बाद। तो इसमें एंड में ही डालें ताकि आपको पता चले कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है कैसी होनी चाहिए। अब इसे हम ढक लेंगे। फिर से दो से तीन मिनट आपको पका लेनी है। अब यहाँ पे हमारी बढ़िया सी बिना प्याज लहसुन के गोभी मटर की करी बन के रेडी है। थोड़ा सा इसे आपको चला लेना है और यहाँ पे देखिए बढ़िया से तेल भी ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें धनिया पत्ता ज़रूर से डालें एंड में। अब गैस का फ्लेम आपको बंद कर देना है। अब इसे ढककर पाँच से सात मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे, तभी इसका टेस्ट काफ़ी बढ़िया आता है।
अब देखिए कितनी सुंदर गाढ़ी हो गई है हमारी gravy, आप खुद भी देख सकते हो। तो चलिए गर्मा गर्म रोटी के साथ मैं इसे सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो पराठा, पूरी, नान किसी के भी साथ इस मसालेदार रेसिपी को ज़रूर से सर्व करें, काफ़ी बढ़िया लगता है। इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें फ्रेंड्स, और घर पे सबको खिलाएं और कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।